Supreme Court के Chief Justice NV Ramana आज कई अहम मामलों की सुनवाई करते हुए रिटायर हो गए। बतौर सीजेआई 16 महीने के कार्यकाल में जस्टिस रमना ने कई बड़े फैसले तो दिए ही, कायदे कानून और संविधान के कस्टोडियन के तौर पर कई बार सरकारों को फटकार भी लगाई। उनकी विदाई के मौके पर senior advocate Dushyant Dave court room में ही रो पड़े। दवे ने जस्टिस रमना से कहा, आप जनता के जज हैं, आज अपनी भावनाओं को रोक नहीं सकता। आपने संविधान को बरकरार रखा, हम आपको मिस करेंगे। आपने नियंत्रण और संतुलन बनाए रखा। Chief Justice रमना ने अपने कार्यकाल में जल्दी सुनवाई के लिए मुकदमों को लिस्टिंग करवाने पर ध्यान न दे पाने के लिए माफी मांगी और कहा, I am sorry. इस दौर में जब न्यायपालिका को लेकर भी बहुत तरह के सवाल उठे, तब जस्टिस रमना ऐसे सीजेआई के तौर पर याद किए जाएंगे जिन्होंने किसी दबाव से इतर काम किया। जस्टिस रमना ने एक बार कहा था, ऐसे कई मुद्दे हैं जिन पर सवाल उठाना चाहते हैं, लेकिन पद छोड़ने से पहले बोलना नहीं चाहते। सीजेआई रमना के बाद जस्टिस यू यू ललित।